हाँ जी बच्चों, स्वागत है, welcome है फिर से एक बार आप सभी का आपके अपने चैनल SRJ mathematics. तो दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं अपने त्रिकोणमिति टॉपिक के पार्ट थ्री की, जिसके अंदर सवाल लिखा हुआ मित्रों आपके सामने कुछ इस प्रकार से। सवाल ये कहता है कि यदि साइन ए बराबर एक बटे दो, दो हो तो कोट ए का मान क्या होगा। मैंने पहले बता दिया था आपको मित्रों कि अगर ऐसे मान दे रखा है ना तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो <clears throat> समकोण त्रिभुज बनाना है। क्या बनाना है बच्चों? समकोण त्रिभुज बनाना है। ठीक है भाई। अब इसके अंदर अपने को क्या करना है कि यहां पर ये जो होता है ना नब्बे डिग्री, तो नब्बे डिग्री के सामने वाला हमेशा कर्ण मान लो और इसको लंब, इसको आधार मान लो और इसको क्या मान लो बच्चों, लंब मान लो। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर दे रखा साइन ए बराबर एक बटे दो, साइन ए बराबर एक बटे दो, तो अपना जो फॉर्मूला होता है ना ट्रिक वाला, लाल कक्का, क्या होता है बच्चों, लाल कक्का, यहां पर क्या आता है, साइन आता है। ठीक है, यानी कि बच्चों साइन का जो फॉर्मूला है वो क्या बनेगा, लंब बटेवा कर्ण, एल बटेवा के। तुलना करें तो एल का मान तो हो जाएगा एक और के का मान क्या हो जाएगा बच्चों, दो हो जाएगा। तो अब हमें निकालना क्या है, सबसे पहले आधार, आधार फाइंड करके फिर अपन किस किसकी वैल्यू निकाल लेंगे, यहां पर कोट ए की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो देखना आधार निकालना हो आपको तो आधार का जो फॉर्मूला होता है ए बराबर under root K square minus L square, ये फॉर्मूला आपको यूज करना है डायरेक्टली, ना ही तो कुछ ऐसा वैसा लिखना है आपने को ना। आधार बराबर रूट के, कर्ण का मान है दो, दो का स्क्वायर माइनस एल, लंब का मान है एक, एक का स्क्वायर। तो आधार बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, दो का स्क्वायर चार माइनस एक का स्क्वायर एक, तो आधार आ जाएगा रूट थ्री। आधार का मान कितना आ गया, अंडर रूट थ्री आ गया। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर कोट ए का मान निकालना अपने को, कोट ए का, तो कोट ए बराबर, कोट ए बराबर क्या होता है formula, sine cos tan cot, यहां पर आता है कोट, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ चलेंगे तो आधार बटेवा लंब हो जाएगा। ये आधार बटेवा लंब, आधार कितना है भाई रूट थ्री और बटेवा लंब कितना है एक, तो ये रूट थ्री में एक का भाग लगेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, अंडर रूट थ्री आ जाएगा। यानी कि अपना जो ऑप्शन नंबर ए जो है वो अपना क्या हो जाएगा मित्रों, करेक्ट हो जाएगा। आपको समझ में आने के बाद इतना लंबा चौड़ा मैटर लिखने की जरूरत नहीं है कि ये लगाओ ये लगाओ, डायरेक्ट आप चित्र बनाओ, मान रखो और तीसरी वैल्यू डायरेक्ट फाइंड करके आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है भाई, आ गया समझ में ये। अगले सवाल की अपन बात करते हैं। तो देखिए अगला जो सवाल है वो क्या कहता है, अगला प्रश्न है साइन तीस डिग्री कोस साठ माइनस कोस तीस साइन साठ डिग्री।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू अपना आज की क्लास का, साइन साठ डिग्री कोस तीस डिग्री माइनस साइन तीस डिग्री कोस साठ डिग्री का मान क्या होगा, का मान क्या होगा। ठीक है बच्चों, तो सवाल अपन ने लिख लिया, इसके ऑप्शन भी डाल देते हैं अपन, जीरो वन और इधर सी के ऑप्शन के अंदर वन बाई टू डाल देते हैं और डी ऑप्शन के अंदर डाल देते हैं अपन टू। ठीक है भाई, ये चार ऑप्शन अपने को दे रखा है। सबसे पहली बात तो ये इसके अंदर समकोण त्रिभुज नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पर देखो साठ डिग्री तीस डिग्री तीस डिग्री साठ डिग्री, ये सारणी की वैल्यू है। किसकी वैल्यू है बच्चों? ये सारणी की वैल्यू है। सारणी की वैल्यू है तो देखना यहाँ पर लिखूं मैं साइन साठ, साइन साठ का मान कितना आएगा बच्चों? सारणी के अंदर से अपने को याद करना पड़ेगा। साइन साठ का मान होता है रूट तीन बटे दो, बीच में कुछ नहीं, इंटू कोस तीस, कोस तीस का मान भी होता है रूट तीन बटे दो, और फिर माइनस साइन तीस का मान होता है एक बटे दो, फिर इंटू और कोस साठ का मान भी होता है एक बटे दो हो जाता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर वाली ऊपर से गुणा होगी और रूट थ्री रूट थ्री गुणा होगी तो स्क्वायर हो जाएगा, नीचे दो इंटू दो क्या होगा चार, माइनस ऊपर one into one one two into two क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, स्क्वायर से अंडर रूट कट गया, तीन बटे चार माइनस एक बटे चार। अगर नीचे वाली संख्या सेम हो तो उसको एक बार लेके थ्री माइनस वन कर देते हैं, यानी कि टू बाई फोर, टू से काटा वन बार, टू से काटा टू बार, यानी one by two, one by two जो है अपना option number C is the क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट आंसर आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है क्या? बहुत ही इजी और आसान सवाल, आपको थोड़ा सा फॉर्मूला मैंने इसलिए पहले लिखवाए थे कि आप उनको याद कर लो, समझ लो, थोड़ा सा रट लो, तो ये फॉर्मूले वगैरह आपको सब याद करने ही पड़ेंगे। ठीक है, तो ये रहा अपना दूसरा सवाल। बाबा कुछ इस प्रकार से। तीसरा सवाल ये रहा आपके सामने, देखिएगा ध्यान से, five sine theta is equal to four है तो five sine theta minus three cos theta upon sine theta plus two cos theta का मान क्या होगा, इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। चलिए ऑप्शन दे रखे हैं अपने को। सबसे पहले तो यहाँ पर मान दे रखा है, इसका मतलब अपन क्या करेंगे, इसको उसके अंदर सेट करेंगे, समकोण त्रिभुज के अंदर सेट करना पड़ेगा। इसको देखना कैसे, नब्बे डिग्री है तो नब्बे डिग्री के सामने वाला क्या हो जाएगा कर्ण, ये हो जाएगा आधार, और ये अपना क्या हो जाएगा बच्चों लंब हो जाएगा। देखिएगा ध्यान से, दे रखा अपने को फाइव साइन थीटा और बराबर में क्या है चार, इंटू वाले पांच को कहां भेज दूं, बटेवा में भेज दूं। साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा बच्चों चार बटेवा पांच, और अपने लाल कक्का की तरफ से फॉर्मूला जो होता है वो होता है एल बटेवा के, यानी कि लंब का जो मान है वो तो हो गया चार, और के यानी कर्ण का मान कितना हो गया बच्चों पांच, और अगर लंब का मान चार और कर्ण का मान पांच हो तो आधार का मान कितना आएगा सदैव तीन आएगा। कैसे निकालना है समझिएगा ध्यान से, ये तो पता चल गया ना भाई, लाल कक्का की तरफ से फॉर्मूला चला यहाँ पे, ठीक है, ये रहा अपना साइन का फॉर्मूला स्टार्टिंग में देखिए कर्ण निकालना है फिर तो सॉरी कर्ण के आधार निकालना है, और जब कभी भी आपको आधार निकालना हो तो फॉर्मूला क्या चलेगा, K square minus L square. तो आधार बराबर रूट के की वैल्यू कितनी है भाई पांच का स्क्वायर माइनस लंब कितना है भाई चार का स्क्वायर। आधार बराबर क्या हो जाएगा पांच का स्क्वायर पच्चीस और चार का स्क्वायर सोलह, घटा लिया बच्चों तो कितना आ जाएगा नौ, और आप सभी को पता है कि नौ का बाहर कितना आता है तीन आ जाता है, तीन इंटू तीन तीन हो गया भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, आप समझिएगा ध्यान से आप। फाइव ये लिखा मैंने फाइव, साइन थीटा तो बीच में कुछ नहीं है तो क्या मानेंगे भाई इंटू, और फिर साइन थीटा, थीटा अपन यहाँ मान लेते हैं, थीटा के सामने वाला क्या हो जाएगा लंब हो जाएगा। तो साइन थीटा, साइन थीटा का फॉर्मूला यहां पर है साइन और यहां पर आता है कोस थीटा। साइन थीटा का फॉर्मूला लंब बटेवा कर्ण, तो साइन थीटा का फॉर्मूला लंब बटेवा कर्ण बच्चों, लंब का मान कितना है चार बटेवा कर्ण का मान कितना है पांच, फिर माइनस का ये minus three cos theta, three बीच में इंटू मान लो कोस थीटा, कोस थीटा का फॉर्मूला क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर आधार बटेवा कर्ण बनेगा। क्या बनेगा आधार बटेवा कर्ण, तो आधार तो है तीन और कर्ण कितना है बच्चों पांच है। चलिए आगे बढ़े भाई, बढ़े आगे। Sine theta plus two cos theta, sine theta, sine theta की वैल्यू कितनी है भाई, लंब बटे कर्ण ऊपर ही लिखा अपन ने चार बटे पांच, फिर फिर फॉर्मूले में प्लस है टू और कोस थीटा की वैल्यू ऊपर भी रखी थी अपन ने इंटू तीन बटा पांच। सोल्व कर लेते हैं बच्चों इसको, काटा फांसी नहीं करेंगे, इसको ऐसे नहीं काटूंगा मैं, क्यों नहीं काटूंगा देखना अभी। पांच इंटू चार कितने हो गए बीस और बटेगा में पांच, फिर माइनस तीन इंटू तीन हो गए नौ और बटेगा में हो गए पांच, चार बटेवा पांच प्लस दो इंटू तीन छह बटेवा क्या हो जाएगा पांच। अगर बटेवा वाली संख्या सेम हो तो हम एल सी एम नहीं लेते हैं, डायरेक्ट उसको उतार देते हैं। तो नीचे पांच का सेम सेम, ऊपर बीस माइनस नौ, नीचे भी पांच का क्या हो जाएगा सेम सेम और ऊपर वैसा का वैसा लिख देंगे चार प्लस छह। ऐसा अपन ने पढ़ा था क्लासों में ये अगर नीचे वाली संख्या सेम होती है तो एल सी एम नहीं लिखते हैं, उसको एक बार करके अपन सोल्व कर लेते हैं डायरेक्ट, और लोगे तो भी आंसर यही आएगा, ठीक है ना। तो बीस में से अगर पांच जाएगा तो नौ जाएगा, कितना बचेगा बच्चों ग्यारह बचेगा। फिर बटे में पांच, फिर बटेवा चार और छह कितने हो गए दस हो गए, और बटे में कितना आ गया भाई पांच आ गया। अगर चार संख्याएं होती है तो अपन क्या करते हैं बच्चों, उस ऊपर वाली दो संख्या को वैसा का वैसा ही लिख देते हैं और नीचे वाली दो संख्या को उल्टा कर देते हैं, यानी कि पांच चल दिया ऊपर और दस कहाँ आ गया नीचे, पांच से पांच कट गया तो क्या आ गया ग्यारह बटे वा दस आ गया। कोनो दिक्कत है क्या भाई यहाँ पे, ग्यारह बटे वा दस हो चुका है, मामला खत्म। ग्यारह बटे वा दस कौन सा ऑप्शन है भाई अपना, ऑप्शन नंबर है, इससे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सवाल बहुत ही इजी और आसान है। टेंथ क्लास का क्राइटेरिया बहुत ही इजी है, थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है, और फॉर्मूले तो आपको याद करने पड़ेंगे, चाहे कोई कितना भी अच्छा क्यों ना पढ़ा ले, जब तक फॉर्मूले याद नहीं होंगे आपको तब तक जो है आप सवाल जो है अपनी तरफ से सोल्व नहीं कर पाओगे।
चलिए अगले सवाल की बात करें। अगला प्रश्न दे रखा, चौथा प्रश्न, Sine square twenty three degree plus cos square twenty three degree बराबर क्या होगा? ऑप्शन वन, ऑप्शन बी जो है टू, ऑप्शन सी जो है जीरो, ऑप्शन डी जो है कोई नहीं। ठीक है भाई, ये ऑप्शन है अपने पास। आप देख सकते हैं आंसर क्या आएगा, चुटकी का काम है इस सवाल के अंदर। साइन स्क्वायर तेईस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर तेईस डिग्री का जो मान होगा वो बच्चों क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब कैसे होगा आप थोड़ा सा इधर समझिएगा, मैं आपको समझा रहा हूं कैसे होगा इसका मान वन। अपन ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा sine square theta plus cos square theta, इसका वैल्यू कितना होता है भाई, वन होता या नहीं होता? तो थीटा की जगह अपन पुट कर दे भाई twenty three degree, twenty three degree put करें तो साइन स्क्वायर तेईस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर तेईस डिग्री, आंसर क्या होगा वन। तो यानी कि इस सवाल के अंदर आंसर कितना हो जाएगा इसका वन हो जाएगा। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है, आप सोचेंगे भाई ये मान समकोण त्रिभुज में नहीं बनेगा सर इसमें, और प्लस दूसरी बात है कि तेईस डिग्री सारणी के अंदर भी अवेलेबल नहीं होता, तो आपको थोड़ा सा स्मार्ट बनना, दिमाग रखना। अगले सवाल की तरफ बढ़े। अगला सवाल है अपना tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न दे रखा आपको, ये टेंथ क्लास का सवाल है भाई, बिल्कुल बुक के अंदर अवेलेबल है ये। Tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसका चित्र भी दे रखा अपने को, इधर दे रखा पी, इधर दे रखा क्यू, और इधर दे रखा आर, इधर दे रखा बारह सेंटीमीटर, इधर दे रखा तेरह सेंटीमीटर, और यहाँ पर अपना समकोण त्रिभुज है, समकोण नाइन्टी डिग्री है। ठीक है, ऑप्शन दे रखा बच्चों बारह बटे तेरह, फिर ऑप्शन दे रखा सी जीरो, ऑप्शन डी दे रखा, ऑप्शन डी दे रखा सात बटे तेरह, ऑप्शन जो है सॉरी ये सी ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी दे रखा है कोई नहीं। क्या दे रखा बच्चों, ऑप्शन नंबर डी दे रखा कोई नहीं। अब देखिएगा ध्यान से, एक तो आपको टेन पी की वैल्यू चाहिए और एक कोट are की चाहिए। सबसे पहले तो अपने को पता होना चाहिए तीसरी वैल्यू। यहाँ पर ये देखो नब्बे डिग्री के सामने वाला कर्ण दे रखा अपने को, ये लंब दे रखा, तो अपने पास क्या गायब है बच्चों, आधार गायब है सबसे पहले, तो अपन आधार की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखिएगा ध्यान से, आधार का फॉर्मूला होता है आधार is equal to root K square minus L का स्क्वायर। तो आधार बराबर अंडर रूट के कर्ण कितना बच्चों तेरह, तेरह का स्क्वायर माइनस लंब कितना इसका बारह, तो बारह का स्क्वायर। आधार बराबर तेरह का स्क्वायर तेरह इंटू तेरह एक सौ उनसत्तर माइनस लंब बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, तो आधार बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, गटा लेंगे अगर अपन तो पच्चीस और पच्चीस का आंसर कितना आएगा यहाँ पर पांच आ जाएगा। क्या आएगा पांच।
तो आधार की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई भाई, पांच आ गई अपने पास। अब लिखूंगा नहीं मैं यहाँ पे आधार, और कर्ण को भी हटा, कर्ण तो फिक्स रहता है, कर्ण कभी भी चेंज नहीं होता है। लंब और आधार एक दूसरे के स्थान पर अपना स्थान परिवर्तन कर देते हैं। क्यों? ये समय और स्थिति के हिसाब से, कंडीशन के हिसाब से होता है। कैसे होता है देखिएगा आप ध्यान से। अपन कहते हैं थीटा के सामने वाला लंब होता है सदैव, क्या होता है? थीटा के सामने वाला क्या होता है? लंब होता है। समझिएगा ध्यान से। यहां पर अपने को चाहिए टेन पी की वैल्यू। क्या चाहिए बच्चों? टेन पी की वैल्यू चाहिए। टेन पी, यहां पर क्या लिखा हुआ? पी, यानी पी के सामने वाले को क्या मानेंगे? लंब मानेंगे। पी ये रहा भाई, पी, तो पी के सामने वाला ये क्या होगा? लंब होगा, और ये आधार हो जाएगा और कर्ण फिक्स रहता है। तो टेन पी का फॉर्मूला, टेन का फॉर्मूला साइन कोस टेन, लंब बटेवा आधार, लंब कितना हो गया अब पांच, और बटे में आधार कितना हो गया बारह है। वापस इसको चेंज कर दो, समय और स्थिति के हिसाब से चेंज होता रहता है बच्चों, क्योंकि यहाँ पर अब दिखा हुआ जैसे देखना कोट are लिखा हुआ, कोट are, ये रहा आर, तो आर के सामने वाला क्या होगा? लंब होगा, तो ये क्या हो जाएगा? आधार। कर्ण पे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि नब्बे नब्बे डिग्री फिक्स रहता है। तो कोट का फॉर्मूला बनेगा आधार बटेवा लंब, तो आधार कितना है बच्चों? पांच, और लंब कितना है? बारह है, और बीच में क्या है? माइनस चल रहा है। तो आप देख सकते हैं दोनों बिल्कुल सेम है, तो एल सी एम लेने की भी जरूरत नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा? जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर अपना जो बी है ना वो क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। कोई दिक्कत है भाई? नहीं है। अगर इसके साथ में आपको क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स भी पूरी पढ़नी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर जाएं और आपको अपने टेंथ के हिसाब से सिलेबस मिल जाएगा देखने को। और नाइन्थ की पढ़नी है तो भी अवेलेबल है और क्लास ट्वेल्थ की भी है, तो थोड़ा सा देख सकते हैं आपकी आपको कौन सा क्या पढ़ना है। और आप क्लास अगर अच्छी लगे और पूरी देखते हैं तो आप इसको शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब होता रहेगा, कोई बात नहीं। आप अगर अच्छा लगेगा तो क्लास देखोगे वही अपने लिए काफी है। चलिए आगे बढ़े। अगला सवाल है, यदि साइन ए बराबर तीन बटे चार हो तो कोस ए की वैल्यू ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न, यदि साइन ए बराबर तीन बटे चार है तो कोस ए का मान क्या होगा? कोस ए का मान क्या होगा? ठीक है भाई, सवाल अपने सामने लिखा हुआ है, ऑप्शन दे रखे हैं भाई चार बटे तीन, ऑप्शन नंबर बी दे रखा है। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा अपना? सोलह, सोलह में से गए नौ, सात रूट सात बटे वा चार, ऑप्शन नंबर सी दे रखा है पांच बटे वा तीन, ऑप्शन नंबर डी डी दे रखा है कोई नहीं। क्या दे रखा बच्चों? कोई नहीं दे रखा। ठीक है भाई, ये चारों ऑप्शन अपने पास है। सबसे पहले बात तो मैंने कहा आपको कि अगर साइन दे रखा है तीन बटे चार तो हम बनाएंगे समकोण त्रिभुज, और त्रिभुज समकोण त्रिभुज बनाया, नब्बे डिग्री दिया, सामने वाला कर्ण हो गया, ये आधार हो गया और ये क्या हो गया अपना लंब हो गया। इसमें चेंज नहीं होगा क्योंकि बच्चों त्रिभुज का नाम मैंने ए बी सी दिया नहीं है और सवाल ने कहा भी नहीं इसलिए नहीं दिया, अगर कह देता तो अपने को देना ही पड़ता, और ए बी सी नहीं है तो कोई तकलीफ वाली बात है ही नहीं, सामने ये लंब हो जाएगा, ये आधार हो जाएगा, वो कर्ण हो जाएगा। अब दे रखा अपने को साइन ए बराबर तीन बटा चार, तो आपको पता होगा लाल कक्का का फॉर्मूला, ये रहा भाई लाल कक्का का फॉर्मूला। यहां पर सबसे पहले क्या आता है बच्चों, साइन आता है, ये रहा sine L by K, sine L बटे के, तो एल का मान कितना हो गया तीन और के का मान कितना हो गया भाई चार। आ गया समझ में सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब निकालना है क्या अपने को, आधार निकालना है। तो आधार का फॉर्मूला क्या होता है, root K square minus L square. आधार बराबर अंडर रूट के स्क्वायर, के का मान कितना है चार का स्क्वायर, आधार लंब सॉरी लंब कितना है भाई तीन, तो तीन का स्क्वायर। आधार बराबर क्या हो जाएगा रूट चार के स्क्वायर सोलह माइनस तीन के स्क्वायर नौ। आधार बराबर सोलह में से गए नौ तो कितने बच गए सात, यानी अपने आधार का जो मान है वो कितना हो गया भाई अंडर रूट सात हो गया। आगे बात करें फिर हमें निकालना है कोस ए, तो कोस ए का फॉर्मूला क्या बनेगा देखेगा ध्यान से। कोस ए का फॉर्मूला आधार बटे कर्ण, आधार कितना है अंडर रूट सात और कर्ण कितना है बच्चों चार, यानी रूट सात बटे चार अपना ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा भाई सही हो जाएगा। कोई दिक्कत है क्या इसमें? नहीं है बच्चों। तो मिलते हैं अगले सवाल के अंदर। आज के लिए आज की क्लास में इतने ही सवाल काफी है। और अगर आपको इकाई अंक ज्ञात करना नहीं आता है तो उसके लिए भी एक क्लास मैंने डाल रखी है, लगभग तीन पार्ट कर रखे हैं उसके, आप उसको जाकर देखें, आपको समझ में जरूर आएगा। मिलते हैं नई क्लास में, धन्यवाद।